नमस्कार, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि नींद में, सपने में हम लोग लगभग दिन कुछ न कुछ देखते रहते हैं। कभी सपने में सांप को देखते हैं, कभी सपने में कुछ और देखते हैं, कभी देखते हैं कि सांप ने काट लिया, कभी सांप डसने वाला है। इस प्रकार का जो स्वप्न है वो हमारे आपके नींद में आते रहता है और सपने का मतलब कुछ न कुछ अवश्य होता है। ऐसा नहीं है कि सपना बेकार होता है, निरर्थक होता है। अगर आपने सपने में कुछ देखा है तो उसका मतलब कुछ न कुछ अवश्य होता है। जैसे मान लो किसी दिन आपने देखा कि सपने में आपको सांप ने डस लिया, तो इसका मतलब क्या होता है? वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों, अगर आपने सपने में सांप को देखा है, अगर आपको सपने में सांप ने डस लिया है, तो कुछ लोग इसको अच्छा मानते हैं और कुछ लोग इसको बुरा मानते हैं। लेकिन सही क्या है, shubh ya ashubh, अच्छा या बुरा? अगर आपने सपने में सांप को देखा है जो आपको काट रहा है, तो आने वाले समय में आपको कोई बड़ी परेशानी हो सकती है, कोई बड़ी बीमारी हो जो आपको बहुत तंग कर सकती है। आपके नौकरी के क्षेत्र में अगर आप नौकरी करते हैं तो नौकरी के क्षेत्र में आपको परेशानी हो सकती है। अगर आप व्यापारी हैं, खुद का कोई काम करते हैं, तो आपके कामकाज में आपको नुकसान का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ सकता है। आप में से जो भी लोग विद्यार्थी होंगे तो उनके पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में उनको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। शिक्षा के क्षेत्र में उनका मन नहीं लगेगा और उनकी जो एकाग्रता होगी वो कहीं ना कहीं भंग हो जाएगी। आप अपने जीवन में जो भी काम करेंगे उस काम में आपको तरक्की बिल्कुल भी नहीं मिलेगी और परेशानी का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। आने वाले समय में आपकी जो योजना होगी, जो आपका कार्यक्रम होगा, वो आपके पक्ष में नहीं रहेगा। आप अपने जीवन में जो भी कार्य करेंगे उस कार्य में सफलता आपको नहीं मिलेगा। जो आपके करीबी लोग होंगे, जिनके ऊपर में आप भरोसा बहुत करते होंगे, वो लोग आपको धोखा दे सकते हैं। उनके साथ में आपका संबंध बहुत ज़्यादा बिगड़ जाएगा। और आपके जो दुश्मन होंगे, शत्रु जो आपके होंगे, वो आपको परेशान बहुत ज़्यादा करने वाले हैं। दुश्मनों के कारण आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। आपका काम बनते बनते बिगड़ जाएगा। यानी कि एकाएक से आपके जीवन में परेशानियां बहुत ज़्यादा आने वाली है। आप में से जो भी लोग पहले से बीमार होंगे, अगर आपके स्वास्थ्य के मामलों में पहले से कोई परेशानी थी, तो सपने में सांप के काटने के बाद वो परेशानियां कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और भविष्य में आपका समय आपका साथ नहीं देगा। तो इन चीज़ों पर आपको ध्यान देना है, लेकिन आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है। अपने मन को आपको शांत रखना है और महादेव की आराधना करनी है। अपने पूजा पाठ के माध्यम से शिव जी को, महादेव को खुश करना है। इससे क्या होगा, आपके जीवन में जो परेशानियां आएंगी, जो समस्याएं आएंगी, वो कहीं ना कहीं कम हो जाएगी और आपका जो भी काम बनते बनते बिगड़ जाता होगा, कामकाज के माध्यम से नुकसान का सामना करना पड़ता होगा, करीबी लोगों के साथ में संबंध खराब हो जाता होगा, अगर आप लव लाइफ में होंगे तो आपका प्रेम संबंध भी बहुत डैमेज होता होगा। तो इन चीज़ों के माध्यम से आपको फ़ायदा होगा और आपके जीवन में परेशानियां बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। दोस्तों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे उम्मीद करता हूँ सारी बातें क्लियर हो चुकी होगी और अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। Yt Mishra को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।